Hello friends, welcome back to our YouTube channel Youth Academy. दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें and press the bell icon button, क्योंकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आपके पास वीडियो आए। तो दोस्तों, आज हम स्टडी करने वाले हैं rise of capitalism. Okay, with the discovery of new sea routes began a new era of trade between Europe and Asia. दोस्तों, जैसे हमने पिछली पार्ट में अपने देखा है कि किस तरह Europe एंड एशिया ने क्या किया, रूट को फाइंड किया। सो, जैसे ही अलग-अलग समुद्री रास्ते खोजे गए तो Europe और एशिया के बीच में ट्रेड बढ़ गया। Many trades came forward to trade with eastern countries through the sea routes. तो बहुत सारे ट्रेडर्स जो बिजनेसमैन थे, व्यापारी थे, क्या हो गए, वो ईस्टर्न कंट्री से सी रूट से न समुद्री के रास्तों से आए। It was not easy to carry out trade single-handed by hence many traders came together and started trade. तो दोस्तों, वो जब आते थे बिजनेस करने तो सिर्फ वो बिजनेस करते नहीं, वहां से भी क्या लेके आते थे, मटेरियल्स लेके आते थे जो यहाँ पर वो आकर बेचते थे। इस तरह यहाँ पे बहुत चीज मिलने लगा और अलग-अलग लोग लेन देन करने, बार्टर इकोनॉमी स्टार्ट हो गई। Thus there was rise of many trading companies. और दोस्तों जिससे क्या हुआ, अलग-अलग कंपनियां, बहुत सारी कंपनियां चालू हो गई, क्योंकि वहां से बिजनेस में व्यापारी आते थे तो वो यहां पर आकर के बिजनेस स्टार्ट करते थे, अपना बिजनेस करते थे। Trade with oriented countries was very profitable. और जो trade with oriental, oriental countries means क्या होता है दोस्तों, ईस्टर्न साउथ एशिया कंट्री जो होता है, जितना एशिया कंट्री है जैसे कि चाइना, इंडिया, ए नियर बाय जितने कंट्रीज है, इंडोनेशिया, ओके, ये सारे कंट्री क्या करने लगे, बिजनेस करने लगे, प्रॉफिट कमाने लगे। And responsible for economic prosperity, और अपनी जो इकोनॉमी है उसको क्या, उसको योगदान देने लगे। Hence, European rulers started giving military protections and trade concession to these trading companies. तो जिससे क्या हुआ दोस्तों, जो यूरोपियन रूलर था, वहां के जो राजा थे, वो ये सारे बिजनेसमैन को क्या करते थे, मिलिट्री प्रोटेक्शन देने। क्योंकि क्या होता था दोस्तों, जब वो बिजनेस करते थे तो बहुत सारे लूट मार ये भी होता था, ठीक है, गैम्बलिंग भी होता था, डायरेक्टली उन लोग को जान से मारने की धमकी भी मिलती थी। इसलिए क्या करने लगे, यूरो, यूरोपियन जो रूलर था उनको प्रोटेक्शन देने लगे, मिलिट्री फोर्सेस से प्रोटेक्शन देने लगे, ठीक है, और उनको बहुत सारे कंसेशन भी मिलने लगे। This leads to accumulation of wealth in Europe. और इससे क्या हुआ दोस्तों, Europe में वेल्थ, पैसा जो लोग कमाने वाले थे वो ज्यादा गवर्नमेंट को देने लगे और वहां पे वेल्थ बढ़ गया।
This property was used in the form of capital for trade and commerce, which leads to rise of capitalism economic system in Europe. और इससे क्या हुआ दोस्तों, जैसे पैसा बढ़ गया तो लोगों ने इसको इस्तेमाल करने लगे और वहां पे ट्रेड ज्यादा बढ़ गया, है ना, पैसा का लेन देन अधिक होने लगा, तो वहां पे कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम स्थापित हो गया Europe में कि पैसा, पैसा लगाओ पैसा कमाओ, ठीक है। Colonialism means one country exploiting another country by making it into a country. Okay दोस्तों, कॉलोनियलिज्म क्या होता है? कॉलोनियलिज्म का मतलब होता है एक कंट्री दूसरे कंट्री पे जा करके, अ, कब्जा करके वहां पे कॉलोनी बनाती है, इसको कहते हैं कॉलोनिज्म। और वो लोगों को वहां पे, अ, एक्सप्लॉइट करती है, प्रताड़ित करती है, ठीक है। A powerful country on the basis of economics and economic and military strength occupies another region and establish its political supremacy. दोस्तों ऑब्वियसली जो पावरफुल कंट्री होती है वो दूसरे जो कमजोर कंट्री होती है उसके ऊपर क्या करती है, अपना मिलिट्री स्ट्रेंथ क्या करती है, मिलिट्री पावर वहां पे इस्तेमाल करके वहां जगह क्या करती है, छेक लेती है, हथियार लेती है। और वहां पे बाद में क्या होता है, हथियाने के बाद वहां पे पॉलिटिकल सुप्रीमेसी स्टैब्लिश करते हैं, अपना राजनीतिक वर्चस्व स्थापित करते हैं। This is known as colonialism. और दोस्तों इसी को क्या कहते हैं, कॉलोनियलिज्म भी कहते हैं। This tendency of colonialism leads to rise of imperialism among the Europeans. और यही क्या बढ़ावा देता है, यही साम्राज्यवाद को बढ़ावा देता है Europe में, ठीक है। तो अब इंपेरियलिज्म क्या होता है दोस्तों, इसको समझेंगे। हिंदी में इसे कहते हैं साम्राज्यवाद। क्या होता है? Imperialism means a system in which a powerful country controls other countries by establishing its overall domination and establishing many colonies. दोस्तों क्या होता है इंपेरियलिज्म का मतलब वो होता है वो पावरफुल कंट्री जिसके पास सब कुछ है, पैसा है, मिलिट्री फोर्सेस है, ये क्या करते हैं अपना पावर का इस्तेमाल करके जो गरीब और कमजोर देश होते हैं उस पे क्या करता है अपना डोमिनेशन, अपना अधिकार जमा करके उन लोगों का क्या करते हैं वहां पे कॉलोनी बनाते हैं, कॉलोनी बना के उनका एक्सप्लोइटेशन करते हैं। Many countries from Asia and African continent fell prey to this imperialist aspiration of the European nation. दोस्तों बहुत सारे कंट्री हैं जैसे कि अफ्रीका और एशिया के कंटिनेंट के अंदर बहुत सारी कंट्री आती है जो इस इंपीरियलिज्म के, अ, Europe के से से ग्रसित हुए। Imperialism of British East India Company in India. दोस्तों there was competition among European countries for acquiring trade monopoly in India. दोस्तों उस समय यूरोपियन जो कंट्रीज थी उनमें एक होड़ लगी थी कि भारत पर अपना बिजनेस क्या करना, कायम करना, स्टैब्लिश करने में, ठीक है। मोनोपोली मीन्स क्या होता है कि अप, अकेला अकेला बिजनेस करना, ये होड़ लगी हुई थी। The British establish British East India Company, और जो ब्रिटिश थी वो क्या की, उसने क्या किया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 एडी में क्या किया, इंडिया में स्थापित किया बिजनेस करने के लिए। This company took permission from emperor Jahangir, और ये जो कंपनी है ये उस समय के राजा जहांगीर से क्या किया, परमिशन लिया और स्टैब्लिश किया अपनी कंपनी सूरत में। The trade between India and England was carried out through this company. और दोस्तों ये जो बिजनेस होता था, ट्रेड जो होता था इंडिया और इंग्लैंड के इसी कंपनी के बीच में से होता था। ओके दोस्तों, struggle between English and French. दोस्तों England and France were rivals in the competition for trade in India. दोस्तों उस समय इंग्लैंड और फ्रांस एक दूसरे के क्या थे, राइवल से, एक दूसरे के कॉम्पिटिटर थे उस समय बिजनेस करने के लिए इंडिया में, ठीक है। Due to this there were three wars fought between them. और उस समय दोस्तों ये बिजनेस के लिए कि मैं बिजनेस करूंगा इंडिया पे, मैं इंडिया में बिजनेस करूंगा, इन दो, दोनों में इंग्लैंड और फ्रांस में तीन बार युद्ध हुए, which are known as Carnatic wars, और इस युद्ध को कर्नाटिक वॉर्स भी कहते हैं। In the third Carnatic war England finally defeated France. और ये थर्ड वॉर में जो इंग्लैंड था वो क्या हुआ, फ्रांस को हरा दिया। Therefore now there was no strong European competitor for British East India Company in India. और इसलिए दोस्तों जब वो तीसरी बार में वो युद्ध में हार, हार गया तो अब भारत में कोई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का कोई कॉम्पिटिटर नहीं था, जिससे कि ब्रिटिश इंडिया कंपनी बहुत अच्छे से यहाँ पे फल फूल गए। और उन्होंने क्या किया, इसके द्वारा अपना पूरा यहाँ पे इंडिया को ही हथियार लिया, यहाँ पे उन्होंने इंडिया पे ही, इंडिया को ही गुलाम बना लिया। Foundation of rule of Indian company in Bengal. The Bengal province was one of the most prosperous province in India. दोस्तों उस समय जो बंगाल प्रोविंस था, एरिया था, वो बहुत ही ज्यादा प्रॉस्पेरियस था, बहुत ही महत्वपूर्ण एरिया था। In 1756 AD Siraj ud Daulah become the Nawab of Bengal. Okay, Siraj ud Daulah जो थे उस समय के क्या थे, नवाब थे। East Indian Company officers misuse the trade concessions obtained from Mughal Empire in Bengal province. और उस समय जो ईस्ट इंडियन कंपनी थी, जो ऑफिसर्स थे वहां के, वो क्या कि गलत इस्तेमाल किए वहां ट्रेड कंसेशन का बंगाल में। The English built fortification around the factory at Kolkata without the permission of the Nawab. और दोस्तों उस समय जो अंग्रेज थे, ओके, जो ब्रिटिश थे, वो क्या किए, बिना, अ, नवाब के परमिशन से कोलकाता के जो उनका फैक्ट्री था वहां पे क्या किया उन्होंने, अ, ये बना दिया, अ, बड़े-बड़े बाण लगा करके अपना गेट बना लिया बिना परमिशन के ही, ठीक है। Hence Siraj-ud-Daulah captured the factory at Kolkata. इसीलिए क्या किया सिराजुद्दौला ने, वो पूरा जो फैक्ट्री है वो क्या किया, बंद करा दिया, कैप्चर करा दिया, सील करा दिया। This created discontent in England. क्या हुआ, एक दूसरे के बीच में क्या हुआ, भारत और इंग्लैंड के बीच में क्या हो गया, दरारें आ गई। Robert Clive diplomatically bribed Mir Jafar. और दोस्तों जो रॉबर्ट क्लाइव था उस समय के डिप्लोमे-, डिप्लोमेटिक थे, जो ये बातों को समझाते थे, सॉल्व करते थे, वो बहुत ही ब्राइब्ड करके मीर जा-, जाफर को, है ना, घूस दे करके मीर जाफर को क्या किया, मना लिया। The commander in chief of the Nawab's army and also promise to make him the Nawab of Bengal. और घूस दिया उनको और बोला कि आपको हम, आपको जो कमांडर थे वो उसको बोला कि मीर जाफर को बोले कि मैं आपको यहाँ का नवाब बनाऊंगा और आपको यहाँ का पूरा राजगद्दी दूंगा। Nawab Siraj-ud-Daulah and the British troop met at Plassey in 1757 AD. और दोस्तों फिर क्या हुआ, सिराजुद्दौला और नवाब सिराजुद्दौला एंड ब्रिटिश ट्रॉप, जो ब्रिटिश के सैनिक थे वो क्या किए, एक दूसरे से भिड़त हुई, लड़ाई हुआ, जिसे हम प्लासी का युद्ध कहते हैं 1757 में। But under the leadership of Mir Jafar, the Nawab army made no move to actually join the battle and hence Siraj-ud-Daulah was defeated. Obviously दोस्तों मीर जाफर को उसकी, उसको एक लालच हो गया, जिसकी वजह से जो एक्चुअली बैटल तो हुआ लेकिन उसने उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया, जिसके वजह से क्या हुआ, सिराजुद्दौला हार गए। Mir Jafar become the Nawab of the Bengal with the support of British, but later he started protesting against the British and hence his son-in-law Mir Qasim was made the Nawab. और दोस्तों क्या हुआ बाद में कि मीर जाफर को तो नवाब बना दिया गया, लेकिन बाद में वही खुद ही ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ ही वो प्रोटेस्ट करने लगा। फिर बाद में उसके स-, दामाद को, ओके, क्या क्या दिया, मीर कासिम को ही नवाब बना दिया गया। फिर Mir Qasim try to put restriction on the illegal trade of British and hence once again Mir Jafar was made the Nawab of Bengal. तो दोस्तों क्या हो गया फिर से कि जब उसके दामाद को बनाया गया तो फिर से इसने इलीगल जो हो रहा था बिजनेस ट्रेडिंग उसको बंद करने की कोशिश की। तो फिर से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, मीर जाफर को फिर से एक बार बंगाल का नवाब बना दिया गया। Restrict the activities of British in Bengal, Mir Qasim, Shuja Uddaula, the Nawab of Ayodhya and Mughal Emperor Shah Alam form an alliance and ran a campaign. दोस्तों ये जो एक्टिविटी थी ब्रिटिश की, जो गतिविधियां चल रही थी ब्रिटिश की बंगाल में, इसको नकाब करने के लिए Mir Qasim, Shujauddaula, the Nawab of Ayodhya और मुगल एम्पायर शाह आलम, इन्होंने इन्होंने सभी ने मिलकर के एक कैंपेन चालू किया। In 1764 AD battle of Buxar was fought in Bihar. और दोस्तों उस समय फिर एक युद्ध हुआ जिसका नाम है बक्सर, ठीक है, ये बिहार में आ, हुआ। After this battle British East India Company got the right to collect the revenue from Bengal province as per the Treaty of Allahabad. तो दोस्तों तब क्या हुआ, ये युद्ध होने के बाद जब ये युद्ध हुआ तो वहां पे उसके बाद ही वहां पे उनको रिवेन्यू कलेक्ट करने के लिए एक परमिशन मिल गया as per the Treaty of Allahabad. एक तरह का कानून था वहां पे ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, इसके तहत उनको वहां पे टैक्स जमा करने का क्या हुआ, कानून मिल गया, ठीक है। In this manner the foundation of British rule India has laid in Bengal. और इस तरह क्या हुआ, ब्रिटिश इंडिया का स्टैब्लिशमेंट हुआ बंगाल में। British Mysore struggle, Hyder Ali from Mysore state rebel and took control of Mysore. जब वहां के हैदर अली जो थे वो मैसूर के क्या थे, रिबेलियन थे, वो योद्धा थे, ठीक है, और उन्होंने युद्ध, युद्ध जीत करके क्या किया, वो अपने मैसूर अपने कंट्रोल में कर लिया। After the death of Hyder Ali his son Tipu Sultan become the ruler of the Mysore. और जब हैदर अली की मृत्यु हो गई तो उसका बेटा टीपू सुल्तान वहां का क्या बना, रूलर बना, है ना, राजा बना। He tried to his best to fight against the British, और वो जितना हो सके वो अपनी तरफ से कोशिश किया कि ब्रिटिशों से, अंग्रेजों से लड़ सके। एट द एंड, आखिर में Tipu Sultan die in the battle at Srirangapatna. और टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई एक युद्ध में श्रीरंगापटना इन 1799 में। In this manner the British took control of the Mysore. और इस तरह ब्रिटिश ने क्या किया, मैसूर को अपने कब्जे में कर लिया। British control over Sindh.
ब्रिटिश का कंट्रोल था सिंध पे। To strengthen the British power India, the English turn their attention towards north west frontier. दोस्तों जो ब्रिटिश था अपना पावर, ताकत बढ़ाने के लिए इंडिया में क्या करने लगा, बहुत ज्यादा प्रयत्न करने लगा। और वो क्या किया फिर, उसका एकदम ध्यान कहाँ चला गया, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में चला गया। There they feared that Russia might attack India through Afghanistan and hence the English started establishing their influencing over Afghanistan. और दोस्तों क्या हुआ कि उनको बहुत डर हो गया था कि रशिया जो है वो क्या पता इंडिया पे अटैक ना कर दे अफगानिस्तान के रास्ते से। इस डर से उन्होंने क्या किया, अफगानिस्तान को भी अपना क्या किया ना, एस्टैब्लिश हथियाने लगे, वहां पे कब्जा करने लगे। The route towards Afghanistan went through Sindh. जो अफगानिस्तान का रास्ता था वहां से सिंध की तरफ आता है। The British understood the importance of Sindh and hence capture it in 1843। और इस तरह जो ब्रिटिश थे वो समझ गए कि जो सिंध है वो हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, इसलिए उन्होंने भी सिंध को अपने कब्जे में कर लिया 1843 में। फॉल ऑफ सिख पावर, जो सिख की जो पावर थी वो क्या हो गई, कम होने लगी। In the beginning of nineteen century the power in Punjab was in the hand of Ranjit Singh. दोस्तों उन्नीसवीं शताब्दी में, उन्नीसवीं सेंचुरी में जो पावर था वो Punjab was in the hands of Ranjit Singh. Punjab का जो पावर था वो किसके हाथ में था, रंजीत सिंह के हाथ में था। After the death of Ranjit Singh, Ranjit Singh की मृत्यु के बाद हिज माइनर सन, उसका छोटा बेटा जो 18 साल से कम उम्र था उसका, दुल-, Duleep Singh came to the throne और वो बाहर आया। On his behalf his mother Queen Jindan looked after the state affairs. और जब वो छोटा था तो उसके, उसके बिहाफ पर उसकी माँ, ठीक है, उसने क्या किया, वो सारा कारभार संभाला। But could not keep control over the officers, लेकिन उनकी मदर का उनके ऑफिसर्स पे, जो वहाँ के, अ, लीडर थे उन पे कोई कंट्रोल नहीं कर पाए। Taking advantage of his situation the British bribe some of the Sikh sardar. और इस सिचुएशन का फायदा लेते हुए ब्रिटिश ने क्या किया, वहां के कुछ सरदारों को क्या किया, घूस दिया, लालच देकर के उनको अपने तरफ ले लिया। The Sikh community thought that the British will attack Punjab. और धीरे-धीरे जो सिख कम्युनिटी था उनको क्या लगने लगा कि अब ये जो ब्रिटिश सरकार है क्या पंजाब पर अटैक कर देगा, है ना, पंजाब कम्युनिटी पे अटैक कर देगा।
And hence they launch on attack on the British. इसीलिए ये डर के मारे उन्होंने क्या किया, ब्रिटिश पे हमला कर दिया। In this first Anglo Sikh war Sikh were defeated. और ये जो फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर था, जो जिसमें सिख और ब्रिटिश लड़े, इसमें क्या हुई, सिख की हार हुई। But still Duleep Singh remain on the throne. और अभी भी ये इससे चीज से क्या था, दुलीप सिंह अनजान था। But the growing impact of British over Punjab was not acceptable to the Sikhs. लेकिन जो जिस तरह ब्रिटिश गवर्नमेंट का रवैया था पंजाब पर, ठीक है, ज़्यादा कब्जा करने के लिए, ये सिखों को मंजूर नहीं था। Mulraj officer of Multan revolted against the English. और जो उसमें का एक मुलराज ऑफिसर था मुल्तान, उसने क्या किया, ये अंग्रेजों के तरफ खिलाफ क्या किया, युद्ध करना चालू किया। Thousands of Sikh soldiers participated in the war against the British. और इस समय मुल्तान के के साथ में हजारों सिख जो सोल्जर्स थे वो क्या किए, हिस्सा लिए इस, अ, ब्रिटिश की युद्ध में, ठीक है। In the second war the Sikhs had to face defeat again. लेकिन दोस्तों दूसरी बार भी जो सिख थे वो क्या हुए, हार गए। In 1849 the British finally capture the entire region of Punjab. और बाद में दोस्तों क्या हुआ कि इन 1849 में द ब्रिटिश फाइनली क्या किया, पूरा पंजाब पे क्या किया, कब्जा कर लिए। The Marathas were important strong rulers in India. दोस्तों जो मराठा थे वो भी बहुत ही मजबूत और ताकतवर क्या थे, रूलर थे इंडिया में। How did the British strengthen their foundation of rule in India by defeating the Marathas will be studied in the next chapter. और इनको कैसे, किस तरह जो ब्रिटिश ने किस तरह उनको हराया, इसका हम अगले चैप्टर में बहुत अच्छे से स्टडी करेंगे। तो दोस्तों ये थी वीडियो का लास्ट पॉइंट। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.